आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूँ आपके साथ फरहान उद्दीन सिद्दीकी। कश्मीर में इंटरनेट की बहाली हो गई थी, जैसा कि हमने कार्यक्रम भी किया था, आपको बताया भी था, और यह समाचार तो अब फैल चुका है, सब तक पहुँच गया होगा कि कश्मीर में इंटरनेट की बहाली हो चुकी है। लेकिन गणतंत्र दिवस के मौके पर कुछ ही समय बाद उस बहाली को फिर खत्म कर दिया गया। वह कारण क्या थे? कारण यह थे कि गणतंत्र दिवस का मौका है, आतंकवादी संगठन आपस में संपर्क न कर लें और किसी बड़े घटनाक्रम को अंजाम न दे दें। इसी भय के कारण, सुरक्षा कारणों से कश्मीर में इंटरनेट फिर बंद कर दिया गया। लेकिन आज गणतंत्र दिवस के बाद यह अवसर खत्म हो, हो भी गया है, अब तक कहो आरंभ हो भी गया हो या रात तक आरंभ कर भी दिया जाएगा। लेकिन मैंने इस कार्यक्रम में, अपने पिछले कार्यक्रम में क्या कहा था? मैंने यह कहा था कि क्या हमारे सुरक्षा बल सो रहे हैं? जो हमारी गुप्तचर एजेंसी है रॉ, क्या वह भी नींद में है कि आपको इंटरनेट बंद करना पड़ रहा है कि कहीं किसी घटनाक्रम को अंजाम न दे दिया जाए? तो आप क्या कर रहे हैं? हमने यह भी कहा था कि इस नेट की पाबंदी को, जो आपने नेट को निलंबित किया है, यह नागपुर में आपने क्यों नहीं कर दिया? वहाँ बैठा हुआ संगठन भी तो कई ऐसे घटनाक्रमों में उसका नाम जुड़ा रहा है, भारत के संविधान से पृथक होता रहा है वह संगठन। राष्ट्रीय ध्वज है जो आज हमारा तिरंगा, उससे भी दूर होता रहा है, उसको वह तिरंगा भी पसंद नहीं था। तो संवेदनशील कौन हुआ? सोचने वाली बात है। यदि आप कश्मीर में नेट बंद करते हैं तो आपको और जगहों पर भी ध्यान देना होगा। आखिरकार वह घटना सामने आ ही गई। आसाम, वहाँ कम से कम 4 से 5 बम विस्फोट हुए, धमाके हुए आसाम के अंदर। सरकार किसकी है? भारतीय जनता पार्टी की सहयोगी गठबंधन सरकार है। आसाम गण परिषद भी उसके साथ सहयोगी दल के रूप में है। मुख्यमंत्री कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। यह जो मुहिम आरंभ हुई सीएए का एनआरसी के विरोध को लेकर, वह कहां से आरंभ हुई? आसाम से। आपने वहां सरकार बनाई, मतदाता भी आपके हैं वहां पर, वहां से यह मुहिम भी आरंभ हो जाती है। आप कहते हैं जो इस प्रकार के आंदोलन कर रहे हैं वह राजद्रोही हैं। योगी आदित्यनाथ का बयान आता है कि आज़ादी का नारा नहीं लगाना है, राष्ट्रद्रोह का मुकदमा चला दिया जाएगा वरना। यह तमाम बातें सामने आ रही थी, लेकिन आपने आसाम के अंदर कतई जरा भी ध्यान नहीं दिया।
सरकार आपकी है, पुलिस आपकी है, एजेंसी आपके पास है, गुप्तचर एजेंसी आपके पास है, लेकिन इस तरह की घटनाएं कैसे हो जाती हैं, कैसे घटित हो जाती हैं, यह एक बहुत बड़ा सवाल उठ रहा है इस गणतंत्र दिवस के मौके पर भारतीय जनता पार्टी के ऊपर। क्या इसका जवाब दे पाएगी यह सरकार, मौजूदा सरकार, या फिर इन धमाकों का इल्ज़ाम भी किसी ऐसे संगठन पर लगा दिया जाएगा जिसको समझ पाने में आम व्यक्ति, आम नागरिक तो नाकाम है। आप सिर्फ एक नाम ले लेंगे, उस पर चर्चाएं होती रहेंगी, बात पुरानी हो जाएगी, लोग उस बात को भूल जाएंगे। आसाम के डिब्रूगढ़ में ही सिर्फ तीन धमाके तो डिब्रूगढ़ में हुए हैं, चराईदेव और तिनसुकिया जिले में भी धमाके हुए हैं। हालांकि अभी तक इन धमाकों में किसी के हताहत होने की खबर नहीं आई है, किसी की मौत नहीं हुई है, बस ये धमाकों की ही बात सामने आ रही है। और कहां-कहां धमाके हुए? पहला विस्फोट जो हुआ कचरा डंपिंग क्षेत्र के पास, ग्राहम बाजार में एन एच थर्टी सेवन यानी एन एच सैंतीस के पास हुआ। फिर दूसरा धमाका डिब्रूगढ़ के मारवाड़ी पैटी स्थित सिख नेशनल स्कूल की बाउंड्री वाल के पास हुआ। खबरों के मुताबिक धमाके के कारण स्कूल की दीवार भी क्षतिग्रस्त हो गई है। तीसरा धमाका डिब्रूगढ़ में ही दुलियाजान में एक फुटपाथ के पास हुआ, वहां स्लैब को नुकसान हो गया है। चौथा धमाका आसाम के तिनसुकिया जिले में हुआ है, इसमें डूमडोमा में कोली पानी पुल के पास हुआ है ये। जबकि पांचवा धमाका चराईदेव जिले के सोनारी टेकोक घाट पर एक दुकान के पास हुआ। यह चार धमाके हुए हैं आसाम में। यह बहुत ही हिला देने वाली घटना है कि इस तरह के चार धमाके हो जाते हैं, सरकार आपकी है और आप इसे रोकने में बिल्कुल भी असहज होते हैं, आप इसे रोक नहीं पाते। और आपने इंटरनेट बंद किया था कश्मीर में गणतंत्र दिवस को लेकर, जबकि बहाल हो गया था इंटरनेट। इसी दौरान उमर अब्दुल्ला ने अपनी एक तस्वीर भी शेयर की थी, लेकिन वहां पर आप इस भय के कारण इंटरनेट को निलंबित कर देते हैं कि वहां पर किसी प्रकार की आतंकवादी घटना ना हो जाए, बल्कि आतंकवादी घटना तो आपके ही राज्य में हो रही है जहां आपकी सरकार है। तो इस बात पर क्या आप पर उंगलियां उठेंगी या नहीं उठेंगी, सवालों के घेरे में आएंगे या नहीं आएंगे? हमारे दर्शक इस संबंध में अपनी राय अवश्य दें। कार्यक्रम को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए इजाज़त दें, धन्यवाद।